आज दही बड़े चाट टिक्की बतासे सबके लिए बनाएंगे खट्टी मीठी और स्पाइसी चटनी। और ये जो चटनी है ना, फटाफट बनेगी, सिर्फ एक पैन में बनाएंगे। वैसे मैंने प्रोफेशनली बहुत सारी रेसिपियां शेयर की हैं, लेकिन ये वाली कुछ यूनिक होगी, फटाफट बनेगी और टेस्ट एकदम से गजब का होगा। मुझे उम्मीद है कि ये फटाफट वाली चटनी की रेसिपी आप सबको जरूर पसंद आएगी। तो चलो हम बनाते हैं फटाफट से खट्टी स्पाइसी चटपटी चटनी।
जब भी ट्राई करना तो अपना फीडबैक देना और रेसिपी पसंद आए तो इसे लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना। चलो तो इसे बना लेते हैं।
तो सबसे पहले एक पैन लेंगे और इसमें डाल देंगे जीरा। तो जीरा बिल्कुल थोड़ा सा ही डालना है, तो लगभग एक चौथाई चम्मच जितना जीरा डाला है। इसी के साथ डालेंगे उसी क्वांटिटी में सौंफ और इन सभी को थोड़ा सा भून लेंगे। जब ये अच्छी तरीके से भुन जाएगी तब इसके अंदर हल्की सी हींग डाल देंगे और सिर्फ दो सेकंड बाद इसके अंदर डाल देंगे पानी। ओहो, खैर कोई बात नहीं, अभी ये ख़त्म हो जाएगा। तो लगभग मैंने यहाँ पर 500 सौ एम एल जितना पानी डाला है, बाकी के थोड़ा सा हम बाद में डालेंगे। अब इसके अंदर 80 ग्राम जितनी चीनी डालेंगे और लगभग उसी क्वांटिटी में डालेंगे गुड़। तो बराबर आप क्वांटिटी रखिएगा, मतलब कि 80 ग्राम जितनी चीनी और 80 ग्राम जितनी गुड़। अगर आप क्वांटिटी बढ़ाते हैं तो बस यही रेशियो आपको तब भी रखना है। अगर आप 200 ग्राम चीनी ले रहे हैं तो 200 ग्राम ही आपको गुड़ लेनी है, लेकिन हम घर के लिए बना रहे हैं तो इसीलिए इतनी काफ़ी है, क्योंकि तीन चार दिन ही चलेगी वरना ख़राब हो जाएगी। अब गुड़ और चीनी को अच्छी तरीके से घोल लेंगे। अब गुड़ और चीनी अच्छी तरीके से घुल चुकी है तो इसके अंदर डाल देंगे ड्राई जिंजर पाउडर, मतलब कि sonth, मतलब कि पिसा हुआ अदरक। इसी के साथ डालेंगे आमचूर पाउडर, इसका मतलब कि खटाई, और ये इजीली घर पे होती ही है, तो लगभग दो चम्मच जितनी भर के डालेंगे। अब इन सभी को अच्छी तरीके से मिला लेंगे। अब मुझे लग रहा है कि पानी थोड़ा सा कम है तो कम से कम हंड्रेड एम एल जितना और डालेंगे। तो टोटल मैंने छः सौ एम एल जितना पानी डाला होगा। अब इसमें हम डाल देंगे नमक। तो सबसे पहले डालेंगे इसमें काला नमक, इसी के साथ डालेंगे गोरा नमक। तो नमक आप अपने हिसाब से रखिएगा, मैंने थोड़ा थोड़ा डाला है। अब इसको थोड़ा सा स्पाइसी भी करेंगे तो डाल देंगे इसमें लाल मिर्च पाउडर। तो मैंने यहाँ पर कुटी हुई लाल मिर्च ली है, आप चाहें तो यहाँ पर पिसी हुई भी ले सकते हैं। अभी ये पतली लग रही है तो इसको थोड़ा सा गाढ़ा कर लेंगे। तो इसके लिए सबसे पहले एक कटोरी में डेढ़ चम्मच जितना डालेंगे कॉर्नफ्लोर। अगर ये नहीं है तो इसकी जगह आप अरारोट भी ले सकते हैं। अब इसके अंदर हम थोड़ा सा पानी डालेंगे, तो लगभग एक चौथाई कप जितना डाला होगा। अब इन सभी को अच्छी तरीके से मिला लेंगे और अब इसको उठा के सीधा डाल देंगे चटनी के अंदर। और जितनी हमें चटनी गाढ़ी चाहिए उतना रख सकते हैं, लेकिन हम पूरा डाल देंगे और हमें पता है कि परफेक्ट चटनी बनेगी, तो इसीलिए हम इसमें कंजूसी नहीं करेंगे, पूरा का पूरा डेढ़ चम्मच जितना डाल देंगे। अब इसको अच्छी तरीके से पकाएंगे, लेकिन अभी कलर नहीं आया है तो इसके लिए थोड़ा सा रंग भी डाल देंगे। तो ये मैंने लाल कलर लिया है और लगभग दो चुटकी जितना लिया है। आप अपने हिसाब से क्वांटिटी बढ़ा घटा सकते हैं, लेकिन इतना काफ़ी रहता है। आप चाहें तो यहाँ पर थोड़ा सा पीला कलर भी ऐड कर सकते हैं, कुछ लोग करते हैं, लेकिन मैं नहीं डाल रहा हूँ, सिर्फ लाल कलर ही डाल रहा हूँ। अब इन सभी को अच्छी तरीके से मिला लिया है और चटनी बन भी चुकी है। अच्छा मैं दिखा देता हूँ, ये देखो इतनी गाढ़ी हमें रखनी है। अब चटनी बन चुकी है तो इसको आप एक एयर टाइट डब्बे में निकाल लें और कम से कम चार पाँच दिन फ्रिज में चल जाएगी, तो कोई भी दिक्कत नहीं होगी। पाँच दिन आराम से आप टिक्की चाट पकौड़े जो भी बनाना चाहें वो बना सकते हैं, बल्कि जो दही बड़े वगैरह भी है वो भी आप बना के रख सकते हैं, या फिर तीन चार पाँच दिन में जब भी आप बनाना चाहें उसके लिए ये चटनी बन चुकी है। अगर आप बताएंगे तो एक मसाला भी बना के शेयर कर देंगे, उसे सिर्फ आपको पानी में घोलना है और ये वाली चटनी बन के तैयार हो जाएगी। तो सिर्फ आपको कमेंट करना है और रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब भी करके जाना।